क्या है आज की बात? मेरी बात, आपकी बात, हर किसी की बात। देश, दुनिया, गाँव, देहात, सत्ता, समाज, संस्कृति, मीडिया और सियासत, सबकी बात। न्यूज़ क्लिक का वीकली शो आज की बात मेरे साथ। दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं Urmilesh. जब सरकारें आधे अधूरे मन से और सही पद्धति अपनाए बगैर कोई काम करती हैं, कोई फैसले लेती हैं, तो उसका हस्र वही होता है जो इस समय महाराष्ट्र में मरा मराठा आरक्षण के साथ हो रहा है। महाराष्ट्र के मराठों को आरक्षण देने का फैसला दो दो सरकारों ने किया। पृथ्वीराज चौहान साहब साहब की सरकार, congress सरकार ने किया, और इसके बाद फिर devendra fadnavis जब मुख्यमंत्री थे तब भी ये फैसला हुआ। क्यों? क्योंकि इसके पहले लगातार मांगें उठ रही थी महाराष्ट्र में मराठों के आरक्षण को लेकर। अनेक आंदोलन हुए, उन आंदोलनों में अनेक नेता पैदा हुए, उन नेताओं को कई जगह बड़े पद भी मिल गए, लेकिन महाराष्ट्र के मराठों को आरक्षण जो है परमानेंटली यानी स्थायी तौर पे नहीं मिला, क्योंकि कोर्ट की स्क्रूटनी में जो फैसले सरकार ने लिए वो टिक नहीं सके। अब मैं एक संक्षिप्त ब्यौरा आपको पेश कर दूं और इसके बाद जो आज हालात पैदा हुए हैं वो क्यों हैं और क्यों मैंने शुरुआत इस बात से की अपने वीडियो की कि जब आधे अधूरे मन से और नासमझी भरे तौर तरीकों से कोई फैसला लिया जाता है तो उसका हश्र यही होता है। हम इस पर भी आएंगे और हम बताएंगे कि वो तरीकों में गड़बड़ी क्या है और असल में कैसे ये हो सकता था और कैसे लीगल यानी कानूनी प्रावधानों के तहत इसको किया जा सकता था और कैसे इस मामले में rahulgandhi इन दिनों बिल्कुल सही बात बोल रहे हैं। उनके पर्सपेक्टिव को अगर ये राज्य सरकारें या कहीं का भी वो प्रशासन हो, अगर वो एडॉप्ट करता है, अगर उसको अपनाता है, तो शायद वो कारगर तौर तरीका हो सकता है फैसला लेने का। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने मराठा आरक्षण पर जो महाराष्ट्र सरकार की पुनरीक्षण याचिका यानी फिर से विचार करने की जो याचिका थी उसको अप्रैल 2023 में खारिज कर दिया। अब उसके बाद से हंगामा मचना शुरू हुआ, क्रमशः मचा, लेकिन इस बीच में काफी हंगामा हुआ और उसको कतई कोई भी सही नहीं ठहरा सकता। जिस तरह तोड़फोड़ हिंसा की गई, हम उसको सिरे से खारिज करते हैं और तमाम राजनीतिक दल उनके लिए सिरदर्द हो गया। अभी भी आंदोलन चल रहा है, हालाँकि अब शांतिपूर्ण है। महाराष्ट्र के मराठवाड़ा इलाके में इसका असर खास देखा गया, कुछ जगह कर्फ्यू तक लागू रहा और 144 तो अनेक इलाकों में है। दोस्तों, इसके पहले 5 मई 2021 को सुप्रीम कोर्ट ने आरक्षण के उस फार्मूले को खारिज किया था जिसमें सरकार ने, महाराष्ट्र की सरकार ने मराठा आरक्षण की सिफारिश की थी और उस फैसले को सरकार के चैलेंज किया था कुछ लोगों ने। सुप्रीम कोर्ट में मामला गया, इसके पहले हाई कोर्ट में था। बॉम्बे हाई कोर्ट ने उसमें संशोधन करते हुए अप्रूव कर दिया, यानी महाराष्ट्र के, महाराष्ट्र सरकार के आरक्षण फार्मूले को अप्रूव किया कुछ संशोधनों के साथ। उन्होंने 12 परसेंट कर दिया, जबकि इसके पहले ज़्यादा परसेंट तय किया गया था। तो इसके बाद जो पाँच जजों की बेंच ने, संविधान पीठ है ये, अप्रैल में इस फैसले को किया कि भाई ये सही नहीं है, इसको सही ठहराया नहीं जा सकता। अनेक इशू उठे, 50 परसेंट जो आरक्षण का की सरहद है, सीमा है, उसका मसला उठा, इंदिरा साहनी फैसले का मसला उठा। और ये इस मामले में बस एक राहत मिली कि कहा गया कि जो आरक्षण के फार्मूले को लागू कर एडमिशन्स जिन छात्रों के हुए हैं कॉलेजों में, यूनिवर्सिटीज़ में, वो जारी रहेंगे। जिन लोगों को नौकरियाँ मिली हैं मराठा आरक्षण के तहत, वो भी जारी रहेंगी। लेकिन इसके बावजूद हंगामा ठहर रुकने का नाम नहीं ले, ले रहा। अब आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो महाराष्ट्र के सह्याद्री निवास में जितने प्रमुख राजनीतिक दल महाराष्ट्र के हैं, सबके साथ eknathshinde और devendra fadnavis उनके डिप्टी, इन दोनों लोगों ने बैठक की। इसमें sharad pawar भी मौजूद थे और जितनी पॉलिटिकल पार्टीज के लोग हैं सब लोग मौजूद थे। सबने आम सहमति दी कि इस मसले को कानूनी तौर पे लड़ा जाए, इसका निष्पादन हो, जहां भी ज़रूरत हो वहां पर पिटीशन दिया जाए, जहां ज़रूरत हो कोई आंकड़े जुटाने की ज़रूरत हो, पिछड़ा वर्ग कमीशन के थ्रू कुछ काम किया जाए, वगैरह वगैरह। यह भी कहा गया कि सेशन बुला करके और इस पर एक आम सहमति ली जा सकती है। आंदोलनकारी भी यही कह रहे हैं कि आप सेशन बुलाइए और उसमें एकमत से फैसला कीजिए। ये बहुत सारे फार्मूले आ रहे हैं, बहुत सारे सजेशंस आ रहे हैं, लेकिन समस्या क्या है दोस्तों, 2014 से लेकर और 2018 के बीच में जब आरक्षण के बारे में फैसले दो दो अलग-अलग सरकारों ने किए, अगर आप उनको देखें तो सबसे बड़ी जो कमजोरी, सबसे बड़ी जो कमी है वो क्या है कि बगैर ठोस सर्वेक्षण और आकलन के जनगणना के आंकड़ों के कुछ समूहों के दबाव में आकर, आंदोलनों के दबाव में आकर सरकारों ने यह फैसला किया। यानी सरकारों का फैसला पॉपुलिस्ट जो डिमांड थी प्रभावकारी लोगों की, इन्फ्लुएंशियल लोगों की, उसके प्रेशर में आकर सरकार ने फैसला किया। अगर उन्होंने बाकायदा जनगणना करा ली होती, जैसे बिहार ने अभी कराई है जातिवार गणना, उसका भी एक मतलब होता। और अगर केंद्रीय स्तर पर जनगणना हो चुकी होती 2011 में, तो भी समस्या ये न पैदा होती, जातिवार जनगणना अगर हो गई होती। और 2011 के बाद अगर 10 साल के बाद 2021 में, चलो कोविड के कारण नहीं हो पाई, 2022-23 में हो गई होती तो भी ये समस्या नहीं पैदा होती। असल समस्या की जड़ क्या है? rahulgandhi ने कल अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी यह बात कही है। जब आप एफर्मेटिव एक्शन, सामाजिक न्याय के किसी इश्यूज पर, किसी मुद्दे पर आप फैसला लेते हैं प्रशासन की ओर से, तो निस्संदेह आपके पास ठोस आंकड़े होने चाहिए, ठोस आधार होना चाहिए आपकी सामाजिक आर्थिक बनावट का, शैक्षिक स्थिति का लोगों के, जो भारत के पिछड़ेपन का मूल कारण है, क्योंकि समाज का एक बड़ा हिस्सा पिछड़ा है और सारी नौकरियां, सारा जो प्रगति है वो कुछ ही दायरे में सिमट गई है। यही बात तो rahulgandhi आजकल उठा रहे हैं और संभवतः मतलब मैं समझता हूं कि और कोई नेता उतनी शिद्दत से ये बात नहीं उठा रहा है। तो अगर महाराष्ट्र में जनगणना के आंकड़े होते जातिवार और उसमें मराठाओं के भी होते, तो ये पता चल जाता कि मराठों में सामाजिक और शैक्षिक रूप से कितने पिछड़े हैं। लेकिन उन्होंने क्या आंकड़ा दिया? सामाजिक आर्थिक पिछड़ेपन का। भैया, आर्थिक आधार पर आरक्षण भारत के संविधान में दर्ज नहीं है। ये पहली बार ईडब्ल्यूएस के नाम पर सामाजिक आर्थिक रूप से पिछड़े जो वर्ग हैं अपर कास्ट के, उनको ये दिया गया है और जो मेरी नज़र में संवैधानिक नहीं है। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने उसको ओके किया, उनका हुक्म शर्मा थे, लेकिन मेरी नज़र में संवैधानिक अगर प्रावधानों के हिसाब से आप देखें तो वो उचित नहीं है। पुनर्विचार याचिका भी उसके विरुद्ध माननीय कोर्ट में लंबित है, जहां तक मेरी जानकारी है। लेकिन ईडब्ल्यूएस के लिए 50% का बार, 50% की सीमा नहीं देखी गई, लेकिन मराठों के मामले में इसको देखा गया है, इसको यह मुद्दा एक बना है। तो हमारा यह कहना है कि महाराष्ट्र सरकार को सबसे पहला जो काम करना चाहिए था कि वो जातिवार जनगणना के आंकड़े इकट्ठा करे। अगर केंद्र नहीं कर रहा है तो केंद्र पर वो स्वयं, चूंकि bjp शिवसेना की सरकार है, शिवसेना यानी eknathshinde की, वो दबाव डालते, वो दबाव डालते अपनी सरकार पर। एक ही पार्टी का मामला है कि भाई हमारे नेतागण आप लोग जल्दी जातिवार जनगणना कराइए, हम मराठों की मांग को आ, मानना चाहते हैं, लेकिन आंकड़े हमारे पास होने चाहिए कि मराठों में वाकई पिछड़े कितने हैं या नहीं हैं।
और अगर हैं पिछड़े तो उन पिछड़ों को किस आधार पर दिया जाए? क्रीमी लेयर का एक कंसेप्ट जो आया था ओबीसी के बारे में, उसको कैसे, उसका अमली जामा कैसे पहनाया जाए? लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। सामाजिक आर्थिक, क्योंकि कहीं से ये नोट दे दिया गया होगा सरकार के बाहर के किसी दफ्तर से कि भाई सामाजिक आर्थिक कर दो, जैसा ईडब्ल्यूएस का हुआ, और उसी में पिट गए। ये सही बात है कि महाराष्ट्र के मराठों में अनेक इलाके ऐसे हैं जहां वाकई वे पिछड़े लोग हैं, क्योंकि खेतीबाड़ी, पशुपालन, इसी तरह के कामकाज पर निर्भर रहने वाला समाज है मराठों का। लेकिन मराठों में अनेक लोग हैं जो बहुत समृद्ध हैं, जिनके पास बिजनेस है, जिनके पास बहुत क्लाउट है। तो इसको अलगाने के लिए भी जनगणना जरूरी थी, जो नहीं की गई। पूरा जो महाराष्ट्र का राजनीतिक जो, जो सेटअप है वो इसी गड़बड़ी के कारण महाराष्ट्र में जो मराठों के आरक्षण का मसला फंसा हुआ है वो इसी वजह से उस सेटअप से हल नहीं हो पा रहा है। और उस सेटअप में कौन-कौन लोग हैं, उस संरचना में कौन-कौन लोग हैं? बहुत बड़े-बड़े नेता हैं, स्वयं मराठा समाज के लोग हैं, sharad pawar हैं। आखिर ये फैसला जब किया गया मराठों को आरक्षण देने का, तो जातिवार जनगणना अगर केंद्र नहीं कर रहा था तो राज्य स्तर पर कराया जा सकता था। अब आप पिछड़े वर्ग, आप पिछड़ा वर्ग आयोग से कुछ आकलन करवा लीजिए तो उस आकलन की वैधता पर हमेशा सवाल उठेंगे कि भाई कितना परसेंट आकलन किया गया, कितने लोगों के बीच में सर, सर्वे किया गया, ये सब सारे सवाल उठेंगे। तो आखिर जातिवार जनगणना से ये दल, ये ये राजनीतिक जो लोग हैं वो भागते क्यों हैं? मुझे लगता है कि महाराष्ट्र के लोगों को, महाराष्ट्र की पॉलिटिशियंस को rahulgandhi से सबक लेने की जरूरत है। rahulgandhi जो कह रहे हैं बार बार जातिवार जनगणना क्यों भारत के विकास के लिए जरूरी है, उसको गंभीरतापूर्वक समझने की जरूरत है। तो अंत में दोस्तों मैं यही कहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली सरकारें, eknathshinde भले वहां मुख्यमंत्री हैं, लेकिन दरअसल कमान तो भाजपा के पास है। ये भारतीय जनता पार्टी की जो सरकारें हैं, चाहे वो मणिपुर हो चाहे महाराष्ट्र हो, हर जगह समस्या को न केवल पैदा करने वाली सरकारें हैं, समस्या न केवल पैदा कर देती हैं, बल्कि समाधान का फार्मूला होने के बावजूद वो समाधान के फार्मूले को एग्जीक्यूट और इंप्लीमेंट करने से हिचकिचाती हैं। क्यों? क्योंकि उनके वर्ग और वर्ण स्वार्थ सामने आ जाते हैं। असल समस्या ये है। तो जब तक वर्ग और वर्ण के कोई निहित स्वार्थ अगर हैं, उससे ऊपर आप उठकर उठकर काम नहीं करेंगे, तब तक गवर्नेंस का सही आप फैसला नहीं कर पाएंगे, गवर्नेंस का सही मॉडल आप विकसित नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, मणिपुर में भी, हालांकि मणिपुर की स्थिति महाराष्ट्र से बिल्कुल अलग है, और मतलब दोनों में, दोनों की स्थितियों में बिल्कुल उनको एक नहीं कहा जा सकता, बिल्कुल अलग अलग है। लेकिन मैं उदाहरण दे रहा हूँ कि वहाँ हालात क्यों खराब हुए, कैसे खराब हुए। सरकार की अपनी विफलता उसमें प्रमुख कारण है। ठीक वैसे ही महाराष्ट्र के आरक्षण के मसले पर जो आज इतना बड़ा विवाद हुआ है और जो जेन्युइन मराठा लोगों को, genuine section of Maratha, Maratha के वास्तविक जो पिछड़े लोग हैं उनको अगर आरक्षण नहीं मिल रहा है तो इसकी वजह केवल सरकारें हैं। आपने आपने काम नहीं किया, आपने आधार नहीं तय किया, आनन फानन में पॉपुलैरिटी पाने के लिए, वोट पाने के लिए आपने किया और वो कानूनी जब स्क्रूटनी का मामला आया उसमें वो टर्न डाउन हो गया। इसलिए दोस्तों, इस मसले पर महाराष्ट्र के आरक्षण, मराठा आरक्षण विवाद पर सत्ता सत्तारूढ़ गठबंधन ही नहीं केवल महाराष्ट्र के, बल्कि समूचे विपक्ष को भी, समूची राजनीतिक जो वहाँ की पार्टियाँ हैं सबको सोचने की ज़रूरत है और एक यूनानिमस फैसला लेने की ज़रूरत है। तो आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।